तो वेलकम अगेन गाइस, कैसे हो सारे लोग? उम्मीद करूँगा सारे लोग ठीक हो गए, एकदम बढ़िया और मज़े से हो गए। तो ये आप देख सकते हो कि ये जो आवाज़ रिकॉर्ड हो रही है कि तो ये पीछे से हो रही है क्योंकि जो ये मेरा व्लॉग था एडिटिंग के वक्त गलती से मेरे से इसकी सारी ऑडियो डिलीट हो गई और मेरे ध्यान में नहीं रखा और मैंने पुरानी सारी क्लिप्स डिलीट कर दी। तो फाइनल जब चढ़ाने के वक्त जब मैं मतलब व्लॉग चढ़ा रहा था तब मुझे पता लगा कि क्लिप सारी डिलीट हो चुकी हैं। और फिर मेरे पास कोई और सोल्यूशन था नहीं, काफ़ी ढूँढने के बाद और काफ़ी मतलब जद्दोजहद के बाद भी ये व्लॉग ठीक नहीं हो पाया। तो इसलिए मुझे इस व्लॉग को अलग से मतलब इसकी जो ऑडियो है वो अलग से रिकॉर्ड करनी पड़ी। तो अगर आपको अच्छा लगे तो बहुत शुक्रिया, क्योंकि अगर आपने इस व्लॉग को ऐसे पसंद किया और अगर बुरा लगे तो तहे दिल से माफ़ी माँगता हूँ। बाकी जैसा आप चाहें। तो आज का व्लॉग शुरू हुआ था Jammu टू डोडा, हमारी प्यारी प्यारी बहन को डोडा छोड़ने के लिए। तो ये व्लॉग रहा था हमारा Jammu टू डोडा, जिसमें हमने आज उठे थे सुबह साढ़े पाँच बजे। तो अब अप्रॉक्सीमेटली चाचू जो थे हमारे, वो हमें यहाँ छोड़ के, छोड़ने आए थे इंदिरा चौक, जहाँ से हमने बस ली थी यहाँ की। तो आगे चलते हैं।
तो इस वक्त पहुँचा था मैं असर बगर। मुझे अप्रोक्सीमेटली यहाँ मतलब पता नहीं था कि ये असर है या बगर तो मैंने असर बगर तो नहीं बोल दिया। तो यहाँ का मौसम इतना ठंडा था कि मैंने जैकेट पहनी हुई थी और मतलब बड़ा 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 मस्त मौसम था इस वक्त। तो मैं घर का मौसम अगर आप देखो तो पहाड़ शहाड़ देख के इतना अच्छा लगता है कि दिल करता है इधर ही रह जाए बंदा। तो ऊपर से क्या बोलते हैं कि सिटी से दूर ना कोई सिटी की खप शप होती है, ना ज़्यादा गाड़ियाँ तो बड़ा मतलब बड़ा मज़ा आता है। और आगे की सीनरी अगर तो जब से हम नाशी टंडल मतलब हमने क्रॉस किया था, तब से मेरी बहन ने मुझे एक ही बात बोली जा रही थी, बस हम पहुँच गए, बस हम पहुँच गए, बस हम पहुँच गए। नहीं मतलब ऐसे तो मैं पहले भी कई बार आया हूँ, लेकिन मैं डोडा काफ़ी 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 टाइम बाद आया था। अप्रोक्सीमेटली शायद से मैं लास्ट टाइम डोडा टेंथ में आया था, उसके बाद से मैं अभी तक मतलब डोडा कभी मैंने विज़िट किया ही नहीं। तो ये भी मेरा एक ही दिन का टूर रहा था, ज़्यादा तो रहा नहीं था और गाड़ी में जंप की वजह से <laughs> कमर के हाल ख़राब हो गए। तो अप्रोक्सीमेटली हमें कोई लगा लो आप एक बजे तक हम पहुँच चुके थे उधर, यही इतना हमें टाइम लगा था। और रास्ते में एक ही जगह हम रुके जहाँ ना मैंने कुछ खाया ना इन्होंने कुछ खाया, और बस एक दूसरे के साथ गप मारी जा रही थी और ऐसी कुछ भी किया जा रहा था, जो भी दिल में है। तो अभी हम पहुँच चुके थे Bala Bala the city. Bala city अब से हमें पकड़नी थी खिलाने के लिए कोई गाड़ी। अब अगर आप समझ रहे हो गाड़ी जैसे कि कोई ऑटो या कोई मैटाडोर होती है तो आप बिल्कुल गलत समझ रहे थे। यहाँ ना कोई ऑटो, ना कोई मैटाडोर होती है। यहाँ मोस्टली होती है छोटी गाड़ियाँ। अब छोटी गाड़ियों में भी आपको अगर अच्छी अच्छी गाड़ियाँ लग रही होंगी तो आप बिल्कुल गलत सोच रहे हो कि यहाँ थी वैन। अब आप सोचो उस एक वैन में ये तीन इधर, तीन उधर और दो इधर। तो यहाँ से पहुँच गया था मैं खिलनी टॉप मतलब अपने घर। पीछे आप मंदिर देख सकते हो, यहाँ पे दो तीन अच्छे अच्छे मंदिर भी हैं। और यहाँ हम चल रहे थे रास्ता हमें, और हमें पता भी नहीं था कि बड़ी मम्मा और बड़े पापा बाहर ही बैठे हुए थे। तो मैं तो व्लॉग बना रहा था अपना मज़े से, जनाब को बीच में लेके और ये सामान उठा के। और यहाँ से मुझे नज़र पड़ती है कि बड़ी मम्मा और बड़े पापा सामने बैठे हुए थे और यहाँ शुरू हुई मेरी खातिरदारी। अब आखिरकार हूँ इतना मतलब लाजवाब और यहाँ फरियादी अंदर आती है और इनका और मेरा मौजू शुरू हो जाता है। हाँ तो यहाँ से हमारा फ़न हो गया था स्टार्ट, जहाँ से हमने जाना था बनी। हमारे बीच में ये डिसाइड हुआ था कि मेरे पास आज सिर्फ एक ही दिन है तो जितना हो सके उतना घूमा जाएगा। तो साथ ही साथ हम अपनी एक और कज़न को बुलाने वाले थे और यहाँ पे मैं आ चुका था बाहर। मतलब ये मेरे घर का पीछे वाला एरिया है, तो यहाँ के घर का तो आपको पता ही कैसे होते हैं गाँव के घर you know. तो यहाँ का मौसम काफ़ी अच्छा था कि एक तो टूरिस्ट के लिए यहाँ काफ़ी फैसिलिटीज़ भी अवेलेबल होती है और यहाँ का मौसम, अरे वाह, ये आप देख सकते हो, बिल्कुल पहाड़ पहाड़, कोई कुछ नहीं, बिल्कुल पहाड़ पहाड़। और अगर आप ध्यान से देखो तो वहाँ बिल्कुल ध्यान से तो थोड़ी थोड़ी बर्फ़ पड़ चुकी थी पहाड़ों पे और धूप आ चुकी थी कि सुबह की बारिश के बाद। और अब हम जा रहे थे नीचे ज़मीन देखने, जहाँ पे मकान का काम लगा हुआ है। पहला पहला वो ज़मीन मतलब बाग था, सेबों का बाग, आप सबको पता होगा सेब के बागों के बारे में। तो बड़ी मामा आगे जाते हुए और मतलब हंसी की बात ये थी कि मतलब वो बिना ब्रेकों के ही मतलब आप सोचो वो कितनी तेज़ी से जा रही हैं। अगर आपको लग रहा होगा ये आसान है यहाँ पे चलना, तो मैं आपको एक बात बता दूँ, यहाँ पे बहुत ज़्यादा चीकड़ थी और ये बिल्कुल सीधी ढलान थी, बड़ा मुश्किल था यहाँ पे चलना।
ये मतलब मेरे जो जूते थे ना, वो मतलब धस चुके थे उसके अंदर। और मेरे को लग रहा था अगर मैंने अपने आप को नहीं रोका सही से तो मैं सीधा बिना बिना ब्रेकों के साथ जाऊँगा। और यहाँ मेरी हो गई थी स्पीड तेज़, कसम से बोलता हूँ। मतलब मानोगे कि मतलब मैं खुद को मतलब ऐसे मतलब बोलता ना कि इंसान कंट्रोल कर पाए, मैं बिल्कुल अपने आप पे कंट्रोल नहीं कर पा रहा था। मेरी बस टांगें चल रही थी, चल रही थी, चल रही थी। क्योंकि यहाँ क्या बोलते हैं, चिक्कड़ बहुत ज़्यादा आती है ना, क्योंकि सुबह जो यहाँ बारिश हुई थी उसकी वजह से यहाँ काफ़ी ज़्यादा वो चीकड़ जैसी हो गई थी, जिसमें मेरा शूज़ स्लिप कर रहा था और ऊपर से मैंने बेल बॉटम पैंट पहनी हुई थी। और जब बेंड हो रहा था और वो मेरी शूज़ के नीचे आ रही थी, तो मेरे साथ दिक्कत ही दिक्कत हो रही थी। यहाँ जब हम नीचे पहुँचे तो ये मेरे कज़न का घर था। तो यहाँ तक तो फिर भी ठीक था, मतलब लगभग बच बचा के किसी तरह मैं नीचे आ गया। लेकिन यहाँ एक मैं यहाँ से जो रास्ता शुरू हुआ थोड़ा ही था, लेकिन जानलेवा ज़रूर था, क्योंकि अगर स्लिप होता तो बड़ी लगती। यहाँ पे इतनी कीचड़ थी ना, मानोगे, यहाँ से उतरना जान के लिए मैं लेके। मैं मैं अपनी बहन को यही कह रहा था कि ऊपर वाला आज उतारते, कल से यहाँ नहीं आऊँगा। तो ये था हमारा सेब का बगान, जिसे हम क्या बोलेंगे, बगीचा, सेब का बगीचा ही कहेंगे एक हिसाब से, मेरे हिसाब से तो शायद से यही कहेंगे। तो यहाँ से पूरा व्यू देख लो और यहाँ पे सामने घर का काम चल रहा था। तो ये है जहाँ पे अभी फ़िलहाल जो बेस होती है घर की वो डाली नहीं थी, बस बेस के लिए मतलब साइड साइड से खोदता हुआ था। और यहाँ पे पूरा गार्डन बनना था एक हिसाब से, मतलब ऊपर से नीचे तक इसे प्लेन करना था और इसे एक गार्डन की तरह तैयार करना था। और यहाँ पे आगे जैसा कि दी बता रहे थे कि यहाँ पे आगे एक गार्डन मतलब हल्की हल्की घास उगाएँगे, उसको सही करेंगे, एक डेकोरेटिव घर अच्छा वाला। और ये आप देख सकते हो बजरी रेता जो भी मतलब फलाना टिमकाना इमकाना उमकाना जो भी मतलब यहाँ पड़ा हुआ है। और यहाँ से व्यू भी बड़ा प्यारा आएगा। मतलब अगर कहा जाए सपनों का घर तो ऐसा बड़ा अच्छा होगा। और ये पुरानी मतलब मेरी बहन ऑफ कोर्स। तो अभी हमारा मतलब हमने यहाँ से चलना शुरू कर दिया था बनी के लिए। एक टूरिस्ट का स्पॉट है, मतलब एक टूरिस्ट गार्डन है जहाँ टूरिस्ट के लिए के आने के लिए रखा गया है। मतलब बड़ा अच्छा एरिया है, मतलब अवेलेबिलिटी भी काफ़ी सारी है, ये बात नहीं है कि गार्डन ही है बस और गार्डन आके घूमो, हट हट भी देख सकते हो आप, जैसे कि ये ये सामने वाला एरिया जो है, ये वाला आप देख लो, वो जो ग्रीन कलर के वो हट्स हैं यहाँ पे, जो मतलब दूर दूर से टूरिस्ट आते हैं वो ये स्टे कर सकते हैं एक दिन, दो दिन, तीन दिन के लिए, चाहे चार पाँच दिन के लिए भी स्टे करना, यहाँ पे वो स्टे कर सकते हैं आराम से। और ऊपर देखो पहाड़, और यहाँ हाँ देखो यहाँ भी पहाड़, अरे यही तो बंदा मतलब चाहता है, जो शहर का इंसान होता है वो यही तो देखने आता है बस। खुद ही देखो ये जन्नत से कम थोड़ी है यार। तो ये जो एंड का एरिया यहाँ पे ये बनी का एरिया ख़त्म होता है पीछे से, मतलब काफ़ी बड़ा एरिया यार अंदर से। और ये इसकी एंट्रेंस थी और अभी हम जा रहे थे सारे, क्योंकि और हमारे साथ थी हमारा तीसरा मेंबर, हमारे मतलब मेरी तीसरी कज़न, तो टोटली हम तीन पर्सनस थे, ठीक है। तो पहला भी मैं काफ़ी पहले इधर आया था और अभी थोड़ा बहुत चेंज हो चुका है, वैसे इतना ख़ास चेंज तो मैं कहूँगा नहीं कि मतलब एक ख़ास चेंज किसी चीज़ में आता वैसा तो नहीं है, बट फिर भी नॉर्मल चेंज आ ही गया है। और एंट्रेंस पे मैं पढ़ता हूँ कि छोटों के लिए कितने दस रुपये और बड़ों के लिए पंद्रह। तभी हम लोग यू टर्न मार, हमने मतलब यू टर्न मार लिया था। और ये सिमरन थी साथ में, फरिया थी साथ में, और ये पूरा बनी का अंदर का एरिया है। अभी ये तो ऊपर ऊपर से है जो मेन गार्डन होता है जहाँ लोग चक्कर लगाते हैं। पीछे वाली साइड भी एरिया है इसका, सामने अगर आप देखोगे वो तो वहाँ एक मंदिर भी है, आगे मैंने जूम भी करके दिखाया थोड़ा क्लिप में। और ये आप हट्स देख सकते हो, यहाँ लोग बैठते हैं और यहाँ भी बच्चे क्रिकेट खेल रहे थे शाम के टाइम पे। और वो देखो अगर आप सामने देख रहे हो वो मंदिर है, काफ़ी फेमस मंदिर है इस एरिया का। और पेड़ देख सकते हो आप बस, और क्या बता सकता हूँ, यहाँ बस एरिया ही है, ये देख लो आप, क्या ही बोलूँगा। प्यारा प्यारा सुंदर सुंदर हमारे एरिया का व्यू। तो अभी यहाँ पे हमारा जो ग्रुप था, अभी हम लोग चले थे घर में, और यहाँ पे हमारे व्लॉग की एंडिंग स्टार्ट हो चुकी थी। और व्लॉग की एंडिंग में बस मैंने क्या ही कहा था, अब देखो इतना मुझे याद तो नहीं है कि मैंने एंडिंग में क्या कहा था, क्योंकि मैं अपनी कही हुई बातें याद नहीं रख पाता हूँ, क्योंकि मैं कोई स्क्रिप्टेड व्लॉगिंग नहीं करता कि जिसमें लिखा हो। मैं व्यू दिखा देता हूँ, या आप व्यू देख लो जहाँ पे अभी प-, प-, ये बर्फ़ पड़ी हुई है वो यार उस साइड पे जहाँ मैं अभी जूम करूँगा, यहाँ पे देख सकते हो आप, पूरा देखो ध्यान से कि कितनी बर्फ़ ऊपर पड़ चुकी है इस वक्त। अगर वहाँ का एरिया जहाँ बर्फ़ पड़ चुकी है इस वक्त, तो यहाँ बर्फ़ पड़ने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। यहाँ भी अब बर्फ़ थोड़े अप्रॉक्सीमेटली नवंबर मंथ में तो पड़ ही जाएगी।
तो अभी हमारे व्लॉग की एंडिंग स्टार्ट हो गई थी। और ना तो मेरा कोई स्क्रिप्टेड व्लॉग है, इससे मैंने पीछे कहा था क्योंकि मुझे खुद याद नहीं रहता मैं क्या बोल रहा हूँ। और मैं सिर्फ दिल से बोलता हूँ कि जो मुँह में आए वो बोलते जाओ, ज़्यादा कुछ मेरे को बोलना नहीं आता। तो इसीलिए जो मैं हमेशा से कहता हूँ, आज भी वही कहूँगा कि खुश रहो, खुशहाल रहो, खुद भी जियो, दूसरों को भी जीने दो। कोशिश करो खुद की वजह से दूसरे की ज़िंदगी बेहतर बने। बस सबकी मदद करते रहो, इसी से मतलब मदद से ही खुशी मिलती है। मेरा तो पर्सनल यही एक कहते हैं ना मोटिव है कि अगर ज़िंदगी में खुशी पानी है तो मदद करो। तो तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज़, ध्यान रखो।